नमस्कार मैं सारिक अश्रवास्तौ स्वागत है आपका आइनन24 में रुप करते हैं जारखन के खबरों की ओर करते रोहित डोम को पकड़ा गया जिसके बाद चोर की स्थानिय लोगों ने जम कर पिटाई कर दी जिसके बाद सदर पुलिस स्थाना को सूचना दी गई लेकिन घटना स्थल से थाने कुछी दूर पर होने के बावजूत पुलिस को आने में आधा घंटा से अधिक समय लग पेट्रोलिंग टीम मौके पर पहुँच कर स्थानिय लोगों पर भडास निकालने लगे ASI सिव नरायन सिंग ने कहा कि थाना चल कर पहले लेखित सिकायत दीजिये नहीं तो चोरों को हम छोड़ देंगे जिसके बाद स्थानिय लोगों ने थाने में चोर के खिलाफ शिकायत दर्च कराई बस्ती पिडा के जैकिशन अगरवाल ने कहा कि ये मेरे घर और दुकान में तीन-चार बार चोरी कर चुका है साथ ही कई लोगों के घर और दुकान में चोरी कर चुका है दुकान से कोल ड्रिंक चोरी करते वक्त पकड़ा गया था उस समय छोड़ दिया गया था कहा चार महीने से यह भस्ती पिड़ा में कर रहा है कहा कि सदर पुलिस थाना को सूचना दी गई आधे गंटे बाद पेट्रोलिंग टीम पहुँचकर रोहित डोम को थाने ले गई और उसके खिलाफ चोरी की शिकायत दर्ज कराई ASI शिव नरायन शिंग ने कहा कि डायल सो पर पुलिस को सूचना दी गई थी हम लोग पहुँचे हैं चोरों को पकड़ कर थाने ले जा रहे हैं लिकित शिकायत दर्ज करवाने पर आगे की कारवाई की जाएगी यह मालूम में कोन है यह पहले होस्पीटल कॉनली में था वहां से इसको भगा कि अभी धिश्ती पड़ा वें कई भाड़ा वे घर में रह रहा है अपना मा और बाप के साथ पुलिस की इंप है अधा गंटा हो गया यह पुलिस आ गई है हमने आपको फोन किया गया कि छोर पकड़ाया है यहाँ क्या प्या दें बस वह एक आदमी को पकड़ के दिये हैं लोग उसको ले जा रहे हैं थाने पर हम ही नहीं का तक हम अभी कुछ चीज की बिसां में नहीं बता पाएंगे अभी लोग निके देंगे क्या बात है बताएंगे अपना